आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे इंडियन एप्लिकेशन के बारे में जिससे आप अपने किसी भी डॉकमेंट को स्कैन करके आप उसे पीडियाफ में कनवर्ट कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि एक कागस एप्लिकेशन से जिसकी मदद से आप अपने किसी भी डुक्मेंट को आसानी से अपने PDF में कर सकते हैं इस एप्लिकेशन की खास बात यह है कि आप इसमें नहीं तो आपको एड्स देखने को मिलेंगे और नहीं किसी टाइप्स का आपको वाटर मार्क इसमें देखने को मिलेगा और साथी साथ नहीं आपको इसमें अपना कोई भी लॉगिन आइडी पासवर्ट इंटर करके कोई भी रजिस्टरेशन नहीं करना होगा तो चलिए बिना किसी तेरी के शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं कि यह कैसे काम करता है और आप इसमें अपना कोई भी डॉक्मेंट इसली कैसे इसकान करके पीडियो बना सकते हैं वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है जब आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप प्लेयर स्टोर से कागज इसके नर नपको एक एप्लिकेशन डाउनलोड कर लेंगे चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं तो एक अपना मंचाहा फोल्डर क्रियाट कर सकते हैं या तो आप कोई नोट्स बना सकते हैं या आईडी कार्ड या बिल भी यहां से बना सकते हैं यहां आट यूर फोल्डर पर क्लिक करेंगे और यहां पर आप अपना एक फोल्डर क्रियाट कर सकते हैं इसके बद यहां पर आप three dot पर जाएंगे, उसके बाद settings पर जाएंगे, तो settings पर जाने के बाद आप यहां से चाहें तो आप इसमें आप lock भी लगा सकते हैं, क्योंकि आपका जो भी कभी कोई open करें तो इसमें lock लगा हो, तो आप उसको password के ज़रुरत पड़े, इसके बाद यहां पे नहीं तो आपको watermark कोई देखने को मिलेगा इसके बाद अगर आपको PDF बनाना है तो यहां पे plus sign पे click करेंगे plus sign पे click करते ही यहां पे सबसे पहले हम इसे allow कर लेगे allow करते ही आपके सामने यह camera open हो जाएगा और open होने के बाद सबसे पहले हम चलिए एक के book को scan करके आप दिखा देते हैं हमें scan कर लेते हैं तो यह हमने first page इसका हमने scan कर लिया अगर हम एक से जादा page scan करना चाहते हैं तो इसे हम वह भी कर लेंगे तो हम इसे क्या करते हैं यहां पे हम second page इसका scan कर लेते हैं तो यहां पे आप देख रहें कि first and second page हो गया इसके बाद यहां पे हम third page को कर लेते हैं दो इस्तर से हमने 3 page कर लिए है उसके बाद हम क्या करेंगे प्रॉसिट पे क्लिक करेंगे तो हमारा यह पीडिएफ रेडी हो गया है लगिन हम इस से पहले क्या गरेंगे इसमें हम कोई settings करना चाहते हैं तो कर सकते हैं जैसे इसे crop करके हम यहां से इसकी size को fit कर लेंगे तो यहां से हमारा यह PDF ready हो चुका है इसके बाद यहां से चाहें तो हम इसे magic color दे सकते हैं magic color 1 magic color 2 and gray mode और यहां से आप चाहें तो आप इसे black and white भी दे सकते हैं तो इसमें सबसे बहतर है आपके लिए magic color 1 तो हम choose कर लेंगे and done पर क्लिक कर देंगे पर क्लिक करते ही आपके सामने इस दिक आप देख सकते हैं कि यह तीन पेज आ चुका है तो यहां पर हम क्या करेंगे यहां से हम PDF लिखा हुआ है उपर वहां से PDF convert कर लेंगे और यहां से आप चाहें तो share पर क्लिक करके आप चाहें तो इसे share भी कर सकते हैं इसके बाद यहां पर प्लस पर क्लिक करेंगे यहां से चाहें आप three dot पर क्लिक करके आप इसे share कर सकते हैं इमेज में भी आप इसे सेफ कर सकते हैं, इसे मूब टू फोल्डर कर सकते हैं, तो आप यहां से मूब टू फोल्डर करेंगे, और यहां पर जो भी आपने डॉक्मेंट का फोल्डर बनाया है, यहां से आप इसे इंटर कर सकते हैं, इसके साथ ही अगर आप किसी को कैंसल चेक भी भेड़ना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे प्लस साइन पर क्लिक करेंगे और एक और एक कैंसे चेक ले लेंगे तो हम क्या करते हैं कैंसे को भी क्लिक कर लेंगे क्लिक करने के बाद प्रोसिट पर क्लिक करेंगे और प्रोसिट पर क्लिक करने के बाद आप यहां से इसे क्रॉप करके अपने हिसाब से इसे फिट कर लेंगे करेंगे next करते ही आप देख सकते हैं यहां से हम done करेंगे और done करते ही यहां से फिर से हम ok कर देंगे ok करने के बाद आपके सामने यह आ चुका है तो आप इसे देख सकते हैं इसके बाद by the way आप कभी इसमें फिर से आप एक page बढ़ाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे इसे open कर करेंगे ओपन करने के बाद फिर से हम यहां पर प्लस साइन पर क्लिक कर देंगे तो चलिए हम यहां को दिखा देते हैं जैसे सब्सक्राइब करना है तो हम क्या करेंगे यहां से प्लस साइन पर क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो ओके करने के साथ फिर से प्रोसिट करेंगे तो यहां पर आप इससे फिर से मैनुवल सेट करेंगे यहाँ पर next करेंगे next करते ही आप देख सकते हैं कि यह magic लर आ गया है यहाँ से हम done करेंगे और done करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पर यह आपका पहला first second and third and fourth page आपका आचुका है असानी से आप इसे चाहें तो okay click पे करके आप इसे फिर से कर सकते हैं और अगर आपको देखना है तो यहाँ से आप फिर से जाके आप देख सकते हैं कि आपका जो भी आपने document इसकाइन किया है वो four page में है इस तरह से आप एक मिनिट के अंदर आप किसी भी document का आसानी से इसकाइन करके आप इसे PDF में बना सकते हैं वो भी आप HD में बना सकते हैं है मुझे जो कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई है तब लाइक करें अपने प्रेंड के साथ मनुए अगर मुझे रोग सकते हैं प्लेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक क्या है